इन पर भरोसा करना, अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारना। आज देश उस संघर्ष पे है कि हम अपनी आज़ादी बचा पाएँ या ना बचा पाएँ। वास्तविकता ये है। ये कानून कैसे कानून बनाए जा रहे हैं जिन जो अदालत में नहीं जा सकते। ये कानून नहीं है, ये एक दबाव है कि कोई भी आएगा इन कानूनों के नाम पर हमसे गुंडागर्दी करेगा। जब न्यायपालिका में जा नहीं सकते हम तो वो कानून नहीं है।
धरना दिया रा, राजीव की सरकार को हमने उलट पुलट करने का काम करा। हम वो किसान हैं। मोदी जी भ्रम में है। मोदी जी तो जब कभी कहीं चद्दर ही बिछा रहे होंगे पार्टी के लिए, जब से हम इस संगठन को चला रहे।
हमारा ये चैलेंज है, सरकार जब तक इन तीनों कानूनों को वापस ना लेगी, यहाँ चाहे हमें रात दिन एक करना पड़ जाए, यहाँ से हम भीड़ कम नहीं होने देने के।
सरकार किसी भी हालत में बिल वापस नहीं लेगी। सरकार समय देकर आंदोलन को कमज़ोर करना चाहती है। सरकार समय देकर हमारे ऊपर घेराव कर रही है, जिसका अभी आपको सत्य दिख जाएगा। कल है फैसला, आप देख लेना। ना एमएसपी पे राजी है सरकार, ना कानून वापस लेने पे राजी है सरकार। सरकार तानाशाही कर रही है, लोकतंत्र की हत्या कर रही है। देश को देखना और समझना चाहिए, ये हमारे बच्चों की जीविका का, देश की देश की आय का सवाल है।
कुछ फर्क पड़ने वाला है।
हाँ, जो आज सारी पार्टियों ने, जो विपक्षी पार्टियाँ थी और भारतीय किसानों के द्वारा जो हमारा प्रदर्शन चल रहा था, तो उसमें जो आज हमने भारत बंद किया पूरे दे, देश में, तो उसका सरकार पर तो असर जरूर पड़ेगा, क्योंकि सारा आयात बंद हो गए, जितना भी यहाँ की दिल्ली की सब्जी थी, दूध थे, वो सारे बंद हो गए। और लगता है इससे और भी अगर नहीं होता इससे फिर आगे हमें भारत फिर कहीं और भी बंद करना पड़ सकता। ये सारी सरकार की दूरी नीतियाँ हैं और दूरी नीतियों के कारण ये सारा भारत बंद करना पड़ा। जैसा आज हमें ग्यारह बारह रोज यहाँ पर पड़े हो गए, लेकिन सरकार के अभी तक कानों में जू नहीं रेंग नहीं, क्योंकि किसान यहाँ पर ठंड में पड़ा, जाड़े में पड़ा, अपने घर छोड़ कर आया, परिवार छोड़ कर आया, लेकिन सरकार ये दिख रहा है सारे बेवकूफ़ हैं और खालिस्तानी बता रहे हैं हमारे को। हम किसान आदमी हैं, हम कभी ऐसा काम नहीं करते जो उपद्रव काम करते। आज हमारा भारत बंद रहा और बहुत शांतिपूर्वक रहा, किसी को कहीं हमने ऐसी अपने घटना नहीं होती जिससे कि हमारे कहीं ऐसी घटना होती जो कि हम पे लांछन आता है चीज़ को। इसी को लेकर के हम यहाँ पर बैठे हैं। जब जब तक कि हमारी सरकार ये मांगे ना मानेगी तब तक यहाँ पर हम डटे रहेंगे। सरकार कह रही है हम कहीं क्या नाम पीएम योजना क्या थी, जो छः हज़ार रुपये किसान दिए जा रहे हैं, मात्र आज तक पचास परसेंट किसानों को जो प्रधानमंत्री योजना का पैसा मात्र पचास परसेंट किसानों को पैसा मिला। आज तक आधे किसान ऐसे हैं, किसी का खाता नंबर गलत बता दिया, किसी का आधार कार्ड गलत बता दिया, इस तरह से किसी किसान को भी, आधे किसानों को भी पैसा नहीं मिला। ये सारे जितने भी सरकार घोड़े दौड़ा रही है, हवाई दौड़ घोड़े दौड़ा, इसमें किसान को कोई फायदा नहीं मिल रहा।
सर, सर मेरा सवाल आपसे है कि भारत बंद आज किया गया है, कुछ लोगों की तरफ से ये कहा जा रहा है, आप कुछ लोगों की तरफ से ये कहा जा रहा है कि जो भारत बंद किया गया है इससे कुछ फर्क नहीं पड़ा है, क्या वाकई में लगता है कुछ फर्क?
देखिए, ऐसा है कि सरकार सरकार गुमराह करती है और आज से नहीं, जब से सत्ता में आए हैं तब से गुमराह कर रहे हैं। भारत बंद का बताता हूँ, इतनी सफलता प्राप्त हुई है भारत बंद को कोई ऐसी पार्टी नहीं, हमारा जबकि पार्टी से कोई मतलब नहीं, हमारा किसान आंदोलन हमारा अपना आंदोलन है। राजनीतिक पार्टियाँ स्वतंत्र हैं, लेकिन उन्होंने अपना जो किया वो किया। सभी राजनीतिक पार्टियाँ ने गिरफ्तारी दी और विदेशों में भी हमारे इसका आंदोलन का समर्थन हो रहा है। देश में सभी ने समर्थन किया। दिल्ली में मार्केट खुली है, खुली मार्केटें भी कह रही हैं कि हमने मार्केटें तो खोली हैं, लेकिन हम किसानों के साथ खड़े हैं। सरकार हमारे इस भारत बंद को कमज़ोर करना चाहती थी। प्रशासन के माध्यम से देखा जा सकता है कि किस प्रकार से किसानों को यहाँ आने से रोका जा रहा है, किस प्रकार से लोगों पर दबाव बनाया जा रहा है। अरविंद केजरीवाल जी ने भी इस बात को बताया। तमाम हमारे किसान रास्ते में रोक लिए गए, किसानों को पकड़ के बैठा लिया गया। तो ये बंद को विफल करने में सरकार ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी, उसके बावजूद ये बंद हमारा कामयाब हुआ और सरकार आज घबरा गई है बंद से। उसकी आँखें खुल रही हैं कि अगर अगर प्रशासन ने ना रोका होता, अगर इस बंद में सरकार ने इस बंद को विफल करने का पूर्ण प्रयास ना किया होता, तो शायद है कि आज पूरे भारत में किसान ही किसान दिखता और दुनिया घबरा जाती कि ये कैसा आंदोलन हुआ है। ये तो सरकार ने अपने पद का दुरुपयोग करके हमारे किसानों की आवाज़ को दबाया है। उसके बावजूद सरकार ये समझ चुकी है, मोदी जी समझ चुके हैं कि इतना इतना इस बंद को विफल करने के बावजूद दुनिया का समर्थन मिल रहा है, क्योंकि उन्हें पता है, उन्हें पता है उनको भी कभी दुनिया ने समर्थन दिया था, तो वो पहचानते हैं हकीकत क्या है।
सर एक सवाल है। सर सर एक सवाल है आपसे कि आ, सवाल ये उठ रहा है कि आप लोग यूपी बॉर्डर पे हैं और दस बारह दिन से आप लोग धरना प्रदर्शन यहाँ पे कर रहे हैं, डटे हुए पूरे ठंड का समय है और आप लोग एज से भी ज़्यादा बुजुर्ग हैं। तो सर मेरा सवाल यहाँ पे ये है कि कह रहे हैं कि किसान यहाँ से दिन प्रतिदिन कम होता जा रहा है, क्या इस तरीके से अफवाह खबरें चल रही हैं?
ये स, ये ये सारी गलत फहमी है सरकार की कि किसान यहाँ से दिन प्रतिदिन कम होता है। किसान ये तो रोक रहे हैं। आज भी हमारे वहाँ पर जो हम हमारे किसान हमारा यूपी से आ रहे थे, अमरोहा साइड से आ रहे थे, कई ट्रैक्टर ट्रॉली पुलिस द्वारा रुकवाए गए हैं, शासन से रुकवाए गए हैं। ये सारी ये ये, ये आते जो किसान यहाँ को आ रहे हैं उनको रोका गया। अगर किसान के लिए अगर अगर किसान के लिए ट्रेन चला दें तो ये सरकार देख ले कितनी जनता आ जाएगी। जो हमारी ट्रेनें बंद है, जो किसान हमारा छोटे वर्ग का आने वाला था, लेकिन कैसा आप आवा, लेकिन जो हम हमारे साधन लेकर के आ रहे हैं वहाँ तो अपने क्षेत्र से निकल गए, लेकिन वहाँ पुलिस हमारे से रोक रही है। हम तो ताकतवर आदमी थे, निकल गया राला साला हमारा रात कई जगह रोका था, लेकिन हमने तोड़ते चले आए बॉर्डर को, यहाँ निकल गए आगे। हम सरकार ये ना समझे कि किसान को हम दबा लेंगे या किसान यहाँ पर बॉर्डर पर कम है, हम बहुत हो जाएँगे। जितनी सरकार ढील कर रही है इतने ही हम इनके बोझ बनते जा रहे हैं, उतने ही इनके हम ऐसे ऐसे मार के हटेंगे यहाँ पर। हमारा ये चैलेंज है, सरकार जब तक इन तीनों कानूनों को वापस ना लेगी, यहाँ चाहे हमें रात दिन एक करना पड़ जाए, यहाँ से हम भीड़ कम नहीं होने देने के।
जय किसान।
मैं बताऊँ आपको। जी जी।
चाचा एक सवाल है मेरा कि कह रहे हैं बड़ी मीडिया ये चला रही है कि जय जवान भय किसान, क्या आप लोग भयभीत हो गए हैं?
अरे क्या बात कह रहे हो, हम भयभीत होते, हम सन सतासी से लड़ते आ रहे हैं भाई। हमने तो संसद भवन के आगे भी सत-, मतलब दस ग्यारह दिन धरना दिया, रा, राजीव की सरकार को हमने उलट पुलट करने का काम करा। हम वो किसान हैं, मोदी जी भ्रम में हैं। मोदी जी तो जब कभी कहीं चद्दर ही बिछा रहे होंगे पार्टी के लिए, जब से हम इस संगठन को चला रहे, ये गलत फहमी है। मैं मुरादाबाद से हूँ, मेरा मैं वरिष्ठ उपाध्यक्ष हूँ जिले का भी मंडल का भी, और हमें मुरादाबाद से आते आते बीस जगह पुलिस ने रोका है। हमने टोपी अपनी जेब में रखी और कहती भाई दावत में जा रहे, इस तरह से निकल के आ रहे। और मेरे घर पर रात ग्यारह बजे से सीओ भी एसपी भी तमाम गाड़ियों ने घेरा घेर रखा। किसी तरह से घर से निकल के और हम जो अलग अपने ट्रैक्टर खड़ा कर रखा, वहाँ से बैठ कर निकले और लगातार फोन पर फोन, डीएम भी एसएसपी भी, कहाँ हो कहाँ हो हमें बताओ। और ये कह रहे बंद बंद तो इतना सफल है, वहाँ से हेलो आए, हम कोई ट्रैफिक ही नहीं चल रहा भाई। ये सरकार अंधी हो गई, इसे नहीं दिखता, इसकी आंखें बंद हो रही। एक बात बताओ, किसान कह रहा है ये कानून खराब है, तुम्हें कौन सा प्रॉफिट दिख रहा है जो जबरदस्ती हमारे ऊपर इस दो जा रहे। अडानी अंबानी के लिए मैं जानता हूं कि कारपोरेट घराने सरकार चलाते हैं, जो सत्ता में आवे उसे भी पैसे और जो विपक्ष में बैठा है उसे भी पैसे, उसे उसे आधे दें, जिसकी सरकार न बनती उसे आधे और जिसकी सरकार बने उसे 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 दुगने। तो इन्हें दुगने पैसे लेकर बैठे सत्ता में, तो इन्हें तो पूंजीपतियों की माननी पड़ेगी। और हमारी बात की बात ये है कि हमने बड़ी लड़ाई लड़ी है, मोदी जी ने लड़के ना देखा, मोदी जी को पसीना आ रहा है इस टाइम मेरे भाई।
कृषि मंत्री जी ये कह रहे हैं कि छः छः हजार रुपए किसानों को दिया जा रहा है और सरकार की काफी सराहना किया जा रहा है, तो क्या वाकई में छः छः हजार रुपए?
छः छः हजार रुपए का चुनाव के टाइम पे दो हजार रुपए डाल दिए वोट लेने के लिए, उसके बाद में किसान मक-, उसके बाद में किसान को पूछा नहीं। और दूसरी बात, सत्रह हजार करोड़ रुपया हमारा सरकार पे बकाया है, उसकी ब्याज भी नहीं है। ये पैसे जो दे दिए किसान को, सत्रह हजार करोड़, मेरा किसान ब्याज पे पैसे लेके खेती करता है, सत्रह हजार करोड़ रुपया कितने दिन का बकाया है? अंबानी के कर्जे, अंबानी के कर्जे माफ, बाबा रामदेव जो काले धन से लड़वाने आया था इस देश को, पेट्रोल सस्ता दिलाने आया था, बाईस सौ करोड़ रुपया माफ। अमित शाह जी जो बहुत बड़े दानी बन रहे हैं, जो किसानों के हितैषी, अपने बेटे का जय शाह की कंपनी का ग्यारह सौ करोड़ रुपया माफ। आ, किसानों का सत्रह हजार करोड़ रुपया दे नहीं सकते, जो चाहिए इन पे उधार है हमारा, हमने फसल दी है इन्हें। अब बताओ कैसे किसान अपना जीवन काटे? अड़सठ हजार छह सौ करोड़ रुपए अपने भैया नीरव मोदी के माफ कर दिए, मेहुल चौकसी के माफ कर दिए।
मैं फकीर फकीर आदमी हूँ मैं क्या करूँगा?
भैया देख लो, साढ़े आठ हज़ार करोड़ के विमान में घूम रहा है आदमी और किसानों की जीन्स पे सवाल उठा रहा है। हमारे देश में ना, हमारा चरित्र से हमारी पहचान होती है, जीन्स के कपड़े से नहीं। स्वामी विवेकानंद ने संयुक्त राष्ट्र में जब कहा था, जब नरेंद्र मोदी का जन्म नहीं हुआ था।
सवाल यहाँ पे ये भी उठ रहा है कि आप लोगों ने जो भारत बंद आज किया था और सरकार लगातार तारीख पे तारीख दिए जा रही है कि हम बातचीत करेंगे, वार्तालाप भी हो रही है, लेकिन विफल हो जा रहे हैं। विफल होने के पीछे का कारण क्या है?
विफल होने के पीछे कारण ये है कि सरकार सरकार किसी भी हालत में बिल वापस नहीं लेगी। सरकार समय देकर आंदोलन को कमज़ोर करना चाहती है। सरकार समय देकर हमारे ऊपर घेराव कर रही है, जिसका अभी आपको सत्य दिख जाएगा। कल है फैसला, आप देख लेना। ना एमएसपी पे राजी है सरकार, ना कानून वापस लेने पे राजी है सरकार। सरकार तानाशाही कर रही है, लोकतंत्र की हत्या कर रही है। देश को देखना और समझना चाहिए, ये हमारे बच्चों की जीविका का, देश की देश की आय का सवाल है। ये उस आय को लूटा जा रहा है जो देश की है, किसी उद्योगपति की नहीं है।
सरकार है वो संशोधित ही कर सकती है, बिल को वापस तो नहीं लेने वाली है, तो फिर आप लोग का क्या सर?
लोकतांत्रिक देश है, अगर सरकार बिल वापस नहीं लेगी तो ये सरकार भी सत्ता
तो बोल रहे हैं कि बिल स्वच्छ है बिल्कुल, तो मतलब स्वच्छ क्या मतलब?
उनने उनने नोटबंदी में भी कितने सपने दिखाए थे, उनने नोटबंदी में कितने सपने दिखाए थे। पाँच ट्रिलियन अर्थव्यवस्था ये दिल्ली का पूरा एफएम नेटवर्क पाँच ट्रिलियन कराई दी इनने तो प्रचार में। और हकीकत क्या है, हकीकत क्या है, कहते कुछ हैं, करता उल्टे हैं। ये किसान बिल कैसे, आप बताओ उद्योगपति कैसे सम्मिलित हो गए हमारे बिल में? किसान को अधिकार देना चाहिए टमाटर बेचने का, कि किसान खुली अपनी फसल बेच सके। किसान छः रुपए में किलो टमाटर दे देगा, अंबानी जी साठ रुपए किलो बेचेंगे। हमारी स्वतंत्रता कहाँ है? स्वतंत्रता तो उद्योगपति की है। मोदी जी कह रहे हैं ये बिल किसानों को भगवान बना देगा, हैं? मोदी जी से, हाँ, जब हमारे देश में रेलवे पे सवाल उठाता कि निजीकरण हो रहा है, तब यही मोदी जी ने बिहार में, रेलवे मेरी आत्मा से जुड़ी है, मैं कभी रेलवे का निजीकरण नहीं कर सकता। ये वही प्रधानमंत्री हैं जो आज किसान बिल पे आज किसानों को गुमराह कर रहे हैं। रेलवे के कितने कर्मचारी बेरोजगार हो गए, बीएसएनएल के कितने लोगों को बीआरएस दे दिया, अभी तक उन्हें पैसा नहीं मिला है। ये बेरोजगारी बढ़ा दी इन्होंने। इन पर भरोसा करना, अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारना। आज देश उस संघर्ष पे है कि हम अपनी आज़ादी बचा पाएं या ना बचा पाएं। वास्तविकता ये है। ये कानून कैसे कानून बनाए जा रहे हैं जिन जो अदा-, अदालत में नहीं जा सकते। ये कानून नहीं है, ये एक दबाव है कि कोई भी आएगा इन कानूनों के नाम पर हमसे गुंडागर्दी करेगा। जब न्यायपालिका में जा नहीं सकते हम तो वो कानून नहीं है। विपक्ष में थे तो राजनाथ सिंह पहुंच गए, हम किसान के बेटे हैं, आप कैसे टिकैत जी बैठे हैं यहाँ पे, हैं? हैं? आज राजनाथ सिंह कहाँ गायब हो गए? आज किसान सड़कों पे, राजनाथ सिंह तो चक्कर मारने भी नहीं आए। आज देश का किसान समझ गया है कि ये राजनीति करने वाले लोग हैं, ये हमारे अपने नहीं हैं। इनने अपने समाज को डुबाने का भी काम किया है। अब देश इन्हें वोट नहीं देगा।
अरुण जेटली ने कहा था ना कि वोट पेड़ में पेड़ में पेड़ में वोट नहीं टंगते।
ये वोट के चक्कर में तो हेमा मालिनी ने नाच गेहूँ काटते गेहूँ खेत में जाके गेहूँ काटते।
हाँ पेड़ हाँ अब सन्नी देओल अब नहीं आया।
एक चीज़ है।
सन्नी देओल अब सन्नी देओल अब सन्नी देओल तो नहीं आया। अब वोट है ना ये देश कभी नहीं देगा। अरुण जेटली ने कहा था वोट पेड़ पे नहीं टंगते। इस बात को भाजपा याद रखे और संघ याद रखे। देश के नागरिक हैं इनके साथ, देशद्रोही इनके साथ नहीं है, हम गद्दार नहीं है भारत के। हाँ।
तो कुल मिलाकर के जो लड़ाई है बिना बिल वापस लिए खत्म होने वाली
एक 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 कहावत है बुज़ुर्ग, जब गीदड़ के दिन औंधे आते हैं तो गाँव सारा भागता। सच बता, इस सरकार के जो है दिन औंधे आएँगे। सरकार को बनाने में सबसे पहले अहम भूमिका किसान की होती है, चाहे केंद्र की हो चाहे किसी प्रदेश की होती हो। और जब ये अपने पैरों में कुल्हाड़ी मार रहे हैं, चलो अब तो चल गए ना काम, जैसे चल रहा भाई यहाँ सरकार बन गई, जहाँ तक बन गई, अभी और राज्यों में देखें ना क्या हाल होने जा रहा। अब इनका आने वाले समय में, आने वाले समय में इनको पता चल जाएगा कि भाई साहब जैसे कह रहे हैं, वोट पेड़ पर लगता है या किसान देता है या इंसान देता है। इंसान वो वोट देगा इसको जो करोड़पति अरबपति होगा, लेकिन जो किसान मजदूर है वो इनको नालायक को वोट देने वाला नहीं है।